स्थानीय नर्मदा कॉलोनी शांति कुटी दांगी घाट पर तीन दिवसीय श्री राज राजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी का दिव्य अभिषेक, पूजन अर्चन, प्रवचन और शतचंडी यज्ञ की शुरुआत भव्य कलश शोभा यात्रा के साथ हुई। शोभा यात्रा विवेकानंद घाट से निकाली गई, जिसमें त्रिपुर सुंदरी मां राजराजेश्वरी एवं मां नर्मदा के अनन्य साधक स्वामी षणमुखानंद महाराज हीरापुर वाले गुरुजी बग्गी में सवार होकर शोभा यात्रा में शामिल हुए। शोभा यात्रा में सैकड़ों की संख्या में महिलाएं और भक्तजन मौजूद रहे, जो मुख्य मार्ग से होते हुए दांगी घाट पहुंची। इसके उपरांत शांति कुटी दांगी घाट में श्री राज राजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी का दिव्य अभिषेक के साथ ही शतचंडी महायज्ञ का शुभारंभ हुआ, जिसमें श्रद्धालुओं ने आहुतियां छोड़ी। पूजन अर्चन उपरांत शाम चार बजे से भागवत किंकर पंडित कृष्णकांत शास्त्री वृंदावन धाम के तीन अमाले मिल उपाख्यान पर प्रवचन दिए। इसके उपरांत पूज्य संत षणमुखानंद महाराज ने आशीर्वचन देते हुए कहा कि आजादी से बड़ा सुख दुनिया में कोई नहीं। अपने बेटा बेटी उन्नति करें तो माता पिता और भगवान को भी खुशी होती है। कार्यक्रम आयोजक एवं समाजसेवी लॉयन डीएस दांगी ने कहा कि भारतीय संस्कृति में तपस्या और साधना का सबसे ज्यादा महत्व है। षणमुखानंद महाराज तपस्वी और साधक संत हैं। हम लोगों का सौभाग्य है कि उनके दर्शन यहाँ कर पा रहे हैं। वह ज्ञान, भक्ति और कर्म की त्रिवेणी संगम है और मां नर्मदा के अनन्य साधक हैं, जिनके मार्गदर्शन में यह आयोजन किया जा रहा है। श्री दांगी ने बताया कि मां भगवती परम्बा त्रिपुर सुंदरी मां राजराजेश्वरी एवं पुण्य सलीला मां नर्मदा के अनन्य साधक गुरुदेव श्री श्री स्वामी जी षणमुखानंद महाराज हीरापुर वाले के कर कमलों द्वारा शांति कुटी दांगी घाट में दिव्य अभिषेक, पूजन अर्चन, प्रवचन एवं शतचंडी यज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। इस मौके पर के एस राजपूत, कौशलेश तिवारी, नलिन पटेल, प्रताप सिंह राजपूत, राजेश गौर, राकेश चौहान, नंदकिशोर रघुवंशी, कमल चौधरी, हेमंत चौधरी सहित अनेक लोग मौजूद रहे। नर्मदापुरम से हिना अली की रिपोर्ट।